नमस्कार, पर्यावरण की दुनिया में आपका स्वागत है। मैं हूँ लालचंद सोनी। aajsubahtimes में आप सभी का स्वागत है। दिल्ली में छुटपुट बारिश के साथ देखा गया सुबह सुबह गुड मॉर्निंग सभी दर्शकों को हार्दिक हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करती है aajsubahtimes। जिस तरह से आज हम पर्यावरण को लेकर काफ़ी सचेत हैं और पेड़ पौधे अधिक से अधिक लगा रहे हैं और इसे देखते हुए पार्कों में भी देखा गया है और कई ऐसे लोग हैं जो बच्चे भी बढ़ चढ़कर इस हिस्सा ले रहे हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप भी पर्यावरण बचाने के लिए सबसे पहले पेड़ पौधे लगाइए और सुबह सुबह ज़रूर उठिए और थोड़ा योगा कीजिए और तीन चार बजे उठकर आप पार्कों में, सड़कों पर, कहीं पर भी आप जाकर हवा खा सकते हैं और अच्छी शुद्ध हवा खाइए और शुद्ध वातावरण में रहिए। खान पान अच्छा कीजिए और जीवन में एक अलग अनोखा अनमोल जीवन का जीवन व्यतीत कीजिए। यही हमारा उद्देश्य है और आप हमेशा पर्यावरण के लिए हमेशा चिंतित रहें और दिन पर दिन पेड़ पौधे लगाते रहिए और अपने जीवन और आने वाले युग, हमारे आने वाले भविष्य के लिए भी सोचने की ज़रूरत है। जैसे पेड़ पौधे अधिक लगाते हैं, शुद्ध हवा और शुद्ध वातावरण के लिए आज हम सबको, मानव को कंधों से कंधा मिलाकर जिस तरह से चलने की ज़रूरत है, आज पर्यावरण की दुनिया में सभी लोग आगे बढ़कर आइए और सभी लोग पर्यावरण के उद्देश्य का एक सबसे बड़ा अनोखा रंगमंच दीजिए। और पर्यावरण के लिए मानव, इंसान और जीव जंतुओं को सबसे बड़ा कर्तव्य है कि आज हम सब पर्यावरण के बारे में सोचते हैं तो हम पर्यावरण के लक्ष्य को लेकर जब हम चलते हैं तो मानव को तो राहत मिलता है, वहीं पर पेड़ पक्षियों और पक्षियों, पशुओं, जानवरों को भी काफ़ी सुकून मिलता है। वो भी सुबह सुबह सैर करना चाहते हैं और लोगों को चिंता भी रहना चाहिए कि पर्यावरण हमें जिस तरह से देना है और शुद्ध वातावरण में जीना है तो यह जीवन अनमोल है। और आप सभी पेड़ पौधे पर्यावरण की दुनिया में आप सभी को जो है इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए। और 5 जून 2020 विश्व पर्यावरण दिवस जिस तरह से मनाया गया, बच्चे भी बखूबी से मनाए और महिलाएं भी बढ़ चढ़ कर इसमें भाग लिए। तो यह उत्सव देखा जा रहा है कहीं भारत में और दुनिया में लाखों करोड़ों की संख्या में जिस तरह से पर्यावरण को बचाने के लिए, शुद्ध करने के लिए, प्रदूषण को बाय बाय करने के लिए लगातार लोग प्रयास कर रहे हैं। और आप जो है करोड़ों लाखों की संख्या में 5 जून को पेड़ पौधे लगाए गए या शुभ दिन है और बहुत अच्छा भी रहा है कि एक दिन ऐसा है जो मिशन पेड़ पौधों के बारे में सोची जाती है और लोग जो है बखूबी से इसे देखते भी हैं। तो मैं आपको बता दूं, पेड़ पौधे लगाइए, जीवन का खुशहाल पाने के लिए मानव को और अपने बच्चे, आने वाले बच्चे के बारे में, भविष्य के बारे में सोचिए और पर्यावरण की दुनिया में प्राकृतिक वातावरण से मजाक बिल्कुल मत कीजिए और सुरक्षित जीवन का एक अलग अनोखा कर्तव्य निभाइए। तो हमारे साथ कई ऐसे विशेषज्ञ हैं जो लगातार पर्यावरण के बारे में, इसके बारे में बताते रहते हैं और मुझे जो है सजेस्ट करते रहते हैं कि आप भी पर्यावरण के बारे में जिस तरह से कार्य कर रहे हैं यह सराहनीय रहा और यह उन्हें भी धन्यवाद जो हमें एसएमएस करते हैं, जो हमें बताते हैं। पर्यावरण के लेकर आप सुबह सुबह यदि आपको शुद्ध हवा खाना है तो पूर्वजों का सबसे पहले कहना है कि सुबह सुबह उठिए और पर्यावरण शुद्ध खाइए और योगा कीजिए। धन्यवाद। हमारे चैनल आप देखते रहिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, पेड़ पौधे अधिक से अधिक लगाओ, पानी को सेव करो, कूड़े।